हेलो welcome दोस्तों। दोस्तों आज हमारे बीच है सूरज कुमार, जो rojgar mela में पार्टिसिपेट इन्होंने किया था और इनसे आज हम rojgar mela से संबंधित कुछ बेसिक जानकारी जानेंगे। आपके काफ़ी comment बॉक्स में प्रश्न आए थे तो उन प्रश्नों को आज हमने लिया है और सूरज कुमार से वो सारे क्वेश्चंस करेंगे। तो वन बाय वन सारे क्वेश्चंस को हम देख लेते हैं और सूरज से क्वेश्चन पूछना चाहेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखते रहिए क्योंकि इस वीडियो में हम सारे क्वेश्चंस को कवर करेंगे। तो दोस्तों फर्स्ट क्वेश्चन हम ले लेते हैं पहले, जो बेसिक क्वेश्चन आपके आए हुए थे। तो पहला क्वेश्चन आया होता कि ये बताइए सूरज कि जो इंटरव्यू है rojgar mela है वो कैसे होता है, मतलब ग्रुप में होता है या फिर सिंगल सिंगल होता है या दो लोगों को बुलाया जाता है, तीन लोगों को बुलाया जाता है, इंटरव्यू में क्या होता है?
मेनली इंटरव्यू डिपेंड करता है कंपनी के ऊपर। कुछ कंपनियाँ ग्रुप में इंटरव्यू लेती हैं, अगर कैंडिडेट ज़्यादा हैं तो ग्रुप में इंटरव्यू भी ले लेती हैं, और अगर कैंडिडेट्स कम है तो सिंगल सिंगल बुलाती हैं। और जब मैं इंटरव्यू देने गया था तो वहाँ पे ग्रुप में बुलाया जाता था, जा रहा था दो दो के
अच्छा, मतलब दो दो के ग्रुप में इंटरव्यू के लिए बुलाया गया।
बुलाया जा रहा था। जी।
अच्छा, मतलब दो लोग आप बैठे हुए थे और इंटरव्यू में जो लोग इंटरव्यू लिए थे वो लोग कितने थे?
हम्म। वो चार लोग थे।
अच्छा, चार लोग थे।
जी।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि जो ये इंटरव्यू होता है क्या इसका कोई चार्ज पड़ता है या कोई चार्ज नहीं पड़ता है?
नो फ्रेंड्स, कोई चार्जेस नहीं देने होते हैं आपको, बस जो रजिस्ट्रेशन चार्ज लगता है rojgar mela के लिए बस वही होता है स्टार्टिंग में, और फिर आपको कोई चार्जेस नहीं देने होते हैं।
तो दोस्तों इंटरव्यू के समय बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, जैसा इन्होंने बताया कि इंटरव्यू का कोई भी चार्ज नहीं है। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं जो आपने भेजा है, वो है क्या सिर्फ लड़कों को ही जॉब मिलेगी, क्या लड़कियों के लिए कोई जॉब नहीं है, ये बताइए।
जी, ऐसा कुछ फिक्स नहीं है कि लड़कियों के लिए जॉब नहीं है। बेसिकली जॉब्स बहुत के लिए होती हैं, मेल एंड फीमेल के लिए, लेकिन अगर जब कंपनी को किसी पर्टिकुलर कैंडिडेट की रिक्वायरमेंट होती है तो वो मेंशन करती है।
तो दोस्तों लड़के लड़कियों दोनों के लिए जॉब्स हैं और पर्टिकुलर अगर किसी कंपनी को मान लीजिए मेल की ज़रूरत है या सिर्फ सिर्फ फीमेल की ज़रूरत है तो वो चीज़ को मेंशन करेंगी। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं, वो है हमारा यहाँ पर जो जॉब्स हैं वो सिर्फ प्राइवेट मिलती हैं या सरकारी जॉब भी मिलती हैं?
जी, इस बारे में मुझे पूरी कंफर्मेशन नहीं है कि यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब्स मिलती हैं या नहीं, लेकिन जब मैं गया था तो वहाँ पे मोस्टली ओनली ओनली सिर्फ प्राइवेट कंपनियाँ आई थी।
तो दोस्तों जैसा इन्होंने बताया कि वहाँ पर सरकारी जॉब्स के बारे में इनको कंफर्म नहीं है कि सरकारी जॉब्स मिलती हैं या नहीं, लेकिन प्राइवेट जॉब का इन्होंने बताया कि जब ये गए थे rojgar mela में तो प्राइवेट कंपनीज आई हुई थी और जॉब्स वगैरह के बारे में इनको जानकारी मिली। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हम ले लेते हैं जो आपने भेजा है, वो है कि फाइनली जैसे मान लीजिए कोई कैंडिडेट है उसका सिलेक्शन हो जाता है तो किसी कंपनी सिलेक्शन होगा तो सिलेक्शन होने के कितने दिन बाद जॉब मिल जाएगी? दस दिन लगेंगे, बीस दिन लगेंगे, पंद्रह दिन लगेंगे, क्या कोई ड्यूरेशन नहीं है, छः महीने लगेंगे, क्या उनका ड्यूरेशन रहता है?
कुछ कंपनियाँ तो इमीडिएट ज्वाइनिंग भी दे देती हैं, जैसे मान लीजिए आपने इंटरव्यू आज दिया और आपको कल परसों से बुला लेती हैं, इमीडिएट दे देती हैं ज्वाइनिंग। और कुछ कंपनियाँ पहले आपको अपने जो मेन उनका हेड ब्रांच ऑफिस है वहाँ पे बुलाती हैं, उसके बाद आपको अपॉइंटमेंट लेटर वगैरह देती हैं, उसके बाद ज्वाइनिंग देती हैं।
तो दोस्तों जैसा इन्होंने बताया कि जो ज्वाइनिंग का प्रोसेस है वो कंपनियां अपने अकॉर्डिंग देती हैं, वो डिपेंड करता है कंपनियों के ऊपर किस प्रकार की कंपनी है, कैसी कंपनी है। और दोस्तों आप में से काफ़ी लोगों का ये भी क्वेश्चन आता है कि कंपनीज कैसी आती हैं, क्या सिर्फ सेल्स की आती हैं या और सेक्टर में भी कंपनियां आती हैं, तो इसके बारे में सूरज बताइए कुछ।
वहाँ पे हर तरह की कंपनियाँ आती हैं। अगर आपकी क्वालिफिकेशन कम कम है तो उसके लिए भी है, जैसे कि आप अगर टेंथ ट्वेल्थ हैं तो उसके लिए भी है, और आप ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो उसके लिए भी कंपनियाँ आती हैं। जैसे कि हेल्पर वगैरह के लिए, गार्ड के लिए ऐसी भी कंपनी आती है जिनको रिक्वायरमेंट होती है, और जो सेल्स मार्केटिंग की जॉब के लिए भी आती हैं।
तो दोस्तों जैसा इन्होंने बताया कि सभी प्रकार की कंपनियां आती हैं, तो उन कंपनीज में आप अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग अप्लाई कर सकते हैं और एक अच्छा जॉब पा सकते हैं। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं जो आपने भेजा है, वो है कि क्या जब कोई कंपनी ले जाएगी किसी भी कैंडिडेट को तो क्या किसी प्रकार का एग्रीमेंट कराएगी कंपनी या विदाउट एग्रीमेंट ही ज्वाइनिंग हो जाती है, तो इसके बारे में कुछ बताइए।
ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है कि कंपनियां एग्रीमेंट ही कराएं, लेकिन बेसिकली कंपनी बिना एग्रीमेंट के ले जाती हैं।
तो इन्होंने जैसा बताया कि कुछ कंपनी से एग्रीमेंट करा भी सकती हैं और कुछ कंपनीज नहीं भी करा सकती हैं, तो ये डिपेंड करता है कंपनी के ऊपर।
जी।
और सूरज एक क्वेश्चन मैं भी पूछना चाहूँगा आपसे कि जैसे जो हमारे कैंडिडेट्स हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, तो उनके मन में कहीं ना कहीं ये बात आती है कि एक बार इनको rojgar mela का पूरा प्रोसेस बता दिया जाए कम शब्दों में, जिससे कि वो सारी जानकारी को समझ सकें। कोई ऐसा बच्चा जो नया नया वीडियो देख रहा हो, जो चाहता हो जॉब लगाना, तो वो उसको कम शब्दों में पूरी जानकारी मिल जाए। कुछ आप थोड़ा कम शब्दों में पूरी जानकारी दीजिए।
सबसे पहले अगर आप न्यू हैं, आपको rojgar mela के बारे में कुछ नहीं पता है, तो सबसे पहले आपको रोज़गार ऑफिस जाना होता है और वहाँ पे जाके सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन कराना होता है।
जी एक मिनट रुक जाइए, ये और बताइए आपकी रोजगार कार्यालय कहाँ पर है, ये ज़रूर बताइए।
रोज़गार कार्यालय kanpur में है।
सूरज ये बताइए कि जो रोजगार कार्यालय वो kanpur में कहाँ पर स्थित है?
जी, kanpur में rojgar mela जीटी रोड पर स्थित है।
तो दोस्तों जीटी रोड है तो जीटी रोड पर आप जा सकते हैं, तो वहाँ पर कार्यालय बना हुआ है, तो वहाँ पर आप संपर्क कर सकते हैं। और सूरज इसके बाद जैसे मान लीजिए बच्चा गया, जो भी स्टूडेंट देख रहा है वो गया रोजगार कार्यालय में, उसके आगे का प्रोसेस बताइए।
उसके आगे आपको रजिस्ट्रेशन कराना होता है, वहाँ पे भैया लोग बैठे रहते हैं डेस्क डाल के, वहाँ पे आपको जाना है, अपने सारे डिग्रीज और जो भी सर्टिफिकेट्स हैं, आपके क्वालिफिकेशन है, उसकी आपने फ़ोटोकॉपी देनी होती है और अपना जो भी।
एक मिनट, ये बताइए क्या ओरिजिनल डॉक्यूमेंट उस समय वो लोग चेक करते हैं या सिर्फ फोटोकॉपी ले लेते हैं?
जी हाँ, आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी ले जाने पड़ते हैं क्योंकि उसकी रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि उसमें जो इम्पोर्टेंट डिटेल्स होती हैं वो भी मेंशन करनी होती है होती है फॉर्म में।
अच्छा, और वेरिफिकेशन वगैरह भी तो करते होंगे वो डॉक्यूमेंट्स देखकर आपका?
जी हाँ, वेरिफिकेशन भी करते हैं देख के।
अच्छा, और आगे आप बताइए फिर, जैसे वेरिफिकेशन हो गया फिर उसके बाद क्या होगा?
आपके सारे डॉक्यूमेंट्स की फ़ोटोकॉपी लगाई जाती है और आपकी एक फ़ोटो चाहिए होती है और जो भी रजिस्ट्रेशन का चार्ज होता है वो होता है।
अच्छा अच्छा।
जी।
तो दोस्तों हमने आपके लिए प्रीवियस वीडियो बनाया हुआ है rojgar mela का, जिसमें हमने आपको rojgar mela की जो कंप्लीट डिटेल है, फुल डिटेल डिटेल में जानकारी दी हुई है, जिसमें हमने आपको बताया कि रजिस्ट्रेशन कितना चार्ज है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं, क्या क्या करना चाहिए, वो सारी चीज़ें बताई हुई हैं। तो इनसे शॉर्ट में कुछ चीज़ें और जानेंगे। तो सूरज ये बताइए, रजिस्ट्रेशन के बाद क्या करना होता है?
फिर रजिस्ट्रेशन के बाद आपको सीधे डायरेक्टली कंपनीज में जाना होता है इंटरव्यू के लिए, जो भी उनका प्रोसेस होता है, और अपना तैयारी करके जाइए।
तो प्रोसेस में क्या है, जैसे आपका प्रोसेस होता है, प्रोसेस में क्या है?
वो कंपनीज के ऊपर डिसाइड होता है कि वो पहले आपका जीडी लेंगी कि ग्रुप डिस्कशन कराएंगी कि पीआई करेंगी, क्या अपना क्या कहते हैं एग्ज़ाम लेंगी, ये प्रोसेस है।
तो दोस्तों आपको प्रोसेस समझ में आ गया होगा। और दोस्तों यदि कुछ आप पूछना चाहते हैं, कुछ और जानकारी चाहिए, तो दोस्तों comment बॉक्स में comment करके आप अपनी प्रॉब्लम्स को पूछ सकते हैं। और दोस्तों ज़्यादा comment आते हैं, ज़्यादा आपकी प्रॉब्लम्स आती हैं, तो हम आपके लिए एक नेक्स्ट वीडियो फिर से लेके आएंगे और rojgar mela से संबंधित सारी जानकारी आपको देंगे। और सूरज ये बताइए, क्या ये वीडियो उन लोगों तक शेयर किया जाना चाहिए जिनको वास्तव में जॉब की तलाश है या नहीं?
जी हाँ बिल्कुल, क्योंकि आज के ज़माने में बेरोज़गारी बहुत है और सबको जॉब की नीड है, इसलिए फ्रेंड्स ज़रूर इस वीडियो को शेयर करें जिससे दूसरों को भी जॉब मिल सके, उन्हें भी हेल्प हो, तो शेयर करिए।
तो दोस्तों यदि वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, comment करके अपनी प्रॉब्लम को पूछिए। और दोस्तों यदि ऐसे वीडियोस भविष्य में पाना चाहते हैं तो प्लीज़ इस चैनल को नीचे जाके सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएं। दोस्तों अगर आप ऐसा करते हैं जब भी हम नेक्स्ट वीडियो लाएंगे सबसे पहले वीडियो आपको मिल जाए। तो सूरज इस वीडियो को बस हम समाप्त करने वाले हैं, तो क्या कुछ आप सजेशन देना चाहेंगे हमारे rojgar mela अभ्यर्थियों के लिए जो जॉब के लिए तलाश कर रहे हैं और जाना चाहते हैं rojgar mela में, तो कुछ सजेशन आप देना चाहेंगे?
जी हाँ, सजेशन मेरा बस एक यही है कि अच्छे से प्रिपरेशन करके जाएं इंटरव्यू की, और साथ ही साथ कैजुअल ड्रेस की जगह अगर आप उसको हो सके तो फॉर्मल ड्रेस में जाएं, ऑफिस ड्रेस में, उससे आपका इंप्रेशन अच्छा पड़ेगा और आपका इंटरव्यू भी अच्छा जाएगा।
तो दोस्तों जैसा आपने सुना तो होगा, first impression is the last impression. So guys आप कोशिश करिए कि एक फॉर्मल लुक में जाइए, जिससे कि आपकी जो इम्प्रेशन है कंपनी पर्सन पर वो अच्छा।